नमस्कार, बबीता's किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं Bread Poha, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होता है और बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। बच्चे हो या बड़े, सभी लोगों को ये बहुत पसंद आता है, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होता है। तो आप भी बना के देखिए, रेसिपी बहुत ही अच्छी है। शाम की चाय के साथ या सुबह के नाश्ते में या बच्चों के टिफ़िन में, सब में ही देने के लिए बहुत ही अच्छा है और तुरंत बनाकर हम रेडी कर लेते हैं। पाँच से सात मिनट बनाने में इसे लगता है और बहुत ही अच्छा है। एक बार आप बनाएँगे तो पोहा खाना आप भूल जाएँगे हमेशा के लिए। एक बार इसे बनाकर खाकर देखिए इस तरह से। ये नाश्ता बहुत ही हल्का और सुपाच्य होता है, बहुत आसानी से पच जाता है। तो आप भी इस तरह से Bread Poha बनाकर खाकर देखिए, बहुत ही अच्छा बनता है। तो चलिए Bread Poha बनाना स्टार्ट करते हैं। तो Bread Poha बनाने के लिए मैंने यहाँ छः ब्रेड स्लाइस ले ली है और इसे कट करके लिए है। एक प्याज ले लिया है, दो टमाटर ले लिए हैं, थोड़े से कड़ी पत्ते ले लिए हैं, थोड़ा सा धनिया कट करके लिया है और यहाँ मटर ले लिए हैं मैंने थोड़े से, और ये दो तीन हरी मिर्च ले लिए हैं और थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल। और सूखे मसालों में मैंने ये सारे ले लिए, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, चाट मसाला, गरम मसाला, जीरा, और ये मैंने थोड़ी सी चीनी ले ली है, और ये हींग एक पिंच, सौंफ, लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून नमक या स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई गर्म हो गई है, इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया है और सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। इसके साथ ही थोड़ी सी एक चुटकी हींग डाल दी है मैंने और ये चटक जाए तब फिर इसमें हम प्याज डाल देंगे। फ्लेम आपको मीडियम ही रखना है और लगातार चलाते हुए इसे अच्छी तरह से ब्राउन होने तक भून लेंगे। हरी मिर्च भी डाल दी है मैंने, आपको जितना तीखा चाहिए उस हिसाब से लीजिए। मैंने दो हरी मिर्च ली है। थोड़े से मटर, ये मटर हम अच्छे से चलाते हुए इसे भून लेंगे। ये कड़ी कड़ी पत्ते भी डाल दिए मैंने यहाँ पर और लगातार चलाते हुए इसे भून लिया है मैंने। ये देखिए भुन गए हैं। अब सूखे मसाले डाल लेते हैं, मिर्च पाउडर, धनिया, हल्दी, गरम मसाला, चाट मसाला, सारे ही मसाले मैंने डाल लिए हैं और नमक भी डाल लेते हैं और अच्छे से चलाते हुए इसे भून लिया है मैंने। अब इसमें टमाटर डाल दिए, ये देखिए, और इन्हें भी सॉफ्ट होने तक अच्छे से भून लेंगे।
ये देखिए, ये सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें मैंने थोड़ा सा नींबू का रस डाला है। ऑप्शनल है, आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो रहने दीजिए। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब मैंने ब्रेड जो कट करके रखी थी, ये डाल दिए हैं। और ये देखिए, रेडी हो गया है हमारा Bread Poha बनकर तैयार हो गया है। हरी धनिया थोड़ी सी डाल देती हूँ। ये देखिए, कितना बढ़िया लग रहा है। देखने में ही इतना खूबसूरत लग रहा है तो खाने में कितना डिलीशियस होगा। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट पोहा बनकर रेडी हो गया है बहुत कम समय में। तो चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं।
जी चलिए करते हैं।
तो प्लेट लगा लिए हैं। मैं थोड़े से प्याज और इससे गार्निश कर ले रही हूँ। कटी हुई टमाटर, थोड़ी सी हरी धनिया। ये देखिए इस तरह से कितनी सुंदर प्लेट लग रही है और वैसे ही खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। एक बार बना के आप भी देखिए, बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। थोड़े से भुजिया सेव मैं ऊपर से डाल ले रही हूँ, इससे इसका टेस्ट और दुगना हो जाता है। तो चलिए रेडी हो गई है हमारी प्लेट। ये देखिए कितनी बढ़िया सुंदर, दिखने में भी बहुत सुंदर है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप भी इस तरह से Bread Poha बनाकर देखिए, खाकर देखिए, बहुत ही अच्छा Bread Poha बनाकर आप तैयार करेंगे। यदि आपकी ब्रेड थोड़ी सी हार्ड है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी की छींटे दे के और थोड़ा गीला करके ही इसे चलाएँ तो बहुत सॉफ्ट अच्छा पोहा बनकर आपका रेडी होगा। तो आप भी इस तरह से Bread Poha बनाइए, खाइए और फिर बताइए कि आपको ये मेरा Bread Poha recipe कैसी लगी। कमेंट करके ज़रूर से बताइए और यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.